Hello guys, welcome back to our channel Simplified Study Official. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 10th की फर्स्ट फ्लाइट की बुक से poem A Tiger in the zoo. तो इस वीडियो में हम इस पोएम की फुल एक्सप्लेनेशन देखेंगे एंड Class 10th की इंग्लिश की फुल प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। He stalks in the vivid stripes the few steps of his cage on a pad of velvet quiet. सबसे पहले फर्स्ट लाइन देखो, he stalks in his vivid stripes. अब स्ट्राइप्स का क्या मतलब होता है? आपने Tiger देखा होगा, ठीक है, Tiger पिक्चर में देखा होगा, कहीं भी देखा होगा, जो Tiger होता है उस पर ब्लैक ब्लैक से ऐसे लाइंस पड़ी होती हैं, उसी को कहते हैं स्ट्राइप्स। और यहाँ पे विविड का क्या मतलब है? वेरी ब्राइट, मतलब जो वो Tiger है जो केज में है, ठीक है। अब जिसने ये पोएम लिखी है वो एक किसके बारे में बता रहा है? एक Tiger है जो केज में, एक चिड़ियाघर में है, ठीक है। तो उसके बारे में ये सारी चीज़ चलेगी, ठीक है। तो सबसे पहले उसने कहा है कि वो जो Tiger है उस, उसके जो स्किन है, मतलब जो भी उसके फैदर्स हैं, उस पर विविड स्ट्राइक्स हैं, ठीक है, वेरी ब्राइट जो स्ट्राइप्स हैं, मतलब काले काले जो लाइन्स होती है ना, ठीक है। नेक्स्ट है the few steps of his cage. अब जो उसका केज है वो बहुत ज़्यादा छोटा है, ठीक है। अगर वो जंगल में होता तो इधर उधर टहल सकता था, बट जो केज है वो एक लिमिटेड सी जगह है। तो वो क्या कर रहा है, अपने जो विविड स्ट्राइप्स जो हैं उसके, ठीक है, जो साइड में उसके धब्बे होते हैं, तो वो क्या कर रहा है, धीरे धीरे स्टेप ले रहा है, बट कुछ ही स्टेप वो अपने केज के अंदर चल पा रहा है। क्यों चल पा रहा है? क्योंकि केज बहुत छोटा है, ठीक है। नेक्स्ट है on pads of velvet quiet. अब पैड्स का यहाँ पे क्या मतलब है? जो उसके पंजे होते हैं, ठीक है, Tiger के जो पंजे होते हैं उसके नीचे फैदर लगा होता है। वो इसीलिए लगा होता है ताकि जो उसका आगे शिकार है वो धीरे धीरे जाए और उसके पैरों की आवाज़ ना आए, ठीक है। इन हिज क्वाइट रेज, मतलब अपने केज के अंदर वो क्या कर रहा है, इधर उधर टहल रहा है। वो थो-, थोड़ी जगह है क्योंकि केज में बहुत ज़्यादा लिमिटेड सी जगह है, तो थोड़े थोड़े वो कदम ले रहा है, ठीक है। अगर वो जंगल में होता या किसी जगह पे होता, जो उसके पैड्स हैं, मतलब उसके जो पैर है, पैर के नीचे फैदर होते हैं, ठीक है, जिसकी आवाज़ नहीं आती, जिससे वो क्वाइटली आगे मूव कर सकता है, जिससे वो अपने शिकार को अच्छे से क्या कर सकता है, पकड़ सकता है। नेक्स्ट है he should be lurking in the shadow. अब सबसे पहले तो हमें ये बता दिया पोइट ने कि जो Tiger है वो केज के अंदर है, ठीक है, उसकी क्या स्थिति है, वो ऐसे आगे पीछे जा रहा है, ठीक है, केज के अंदर, ये चीज़ें बता दी। उसके बाद हमें पोइट ने ये बताया कि जो ये हमारा Tiger है वो कहाँ पे होना चाहिए था, शेडो में होना चाहिए था, lurking in the shadow. Lurking का क्या मतलब है, यहाँ पे छुपा होना चाहिए था शेडो में। बड़ी बड़ी, अ, झाड़ होती है, ठीक है, बड़े बड़े पेड़ हो गए या फिर घास होती है बड़ी बड़ी जो जंगल में होती है, उसके पीछे क्या करता है जो Tiger छुप जाता है, ताकि वो अपने शिकार को मतलब चोरी चोरी से जाके आराम आराम से क्वाइटली जाके उसे पकड़ सके, ठीक है। तो मतलब ये जो Tiger था ये केज में नहीं होना चाहिए था, पोइट कह रहा है, उसे झाड़ियों में होना चाहिए था, जंगल में होना चाहिए था, ठीक है, और अपनी झाड़ियों के पीछे छुपा होना चाहिए था। नेक्स्ट है sliding through long grass. Sliding का मतलब वहाँ पे अपने जो ग्रास है, बड़ी बड़ी जो घास मैंने बताई, उस पर धीरे धीरे वो जा रहा होगा, जिससे वो अपने शिकार को पकड़ सके।
नेक्स्ट है नियर द वाटर होल, जहाँ पे झरना होता है, जहाँ पे पानी पीने की जगह होती है, जंगल में हो गए, ठीक है, या छोटा सा लेक हो गया, कोई नदी होगी जहाँ पे जानवर पानी पीते हैं, जो ये Tiger है उसे वहाँ पे होना चाहिए था, ठीक है। नेक्स्ट है वेयर प्लम्प डियर पास। अब यहाँ पे जहाँ पे मैं कह रही हूँ कि एक जगह पे मान लो जहाँ पे जानवर पानी पीते हैं, ठीक है, जंगल की बात कर रही हूँ, लेक हो गया, कोई रिवर हो गई, कोई नदी हो गई, ठीक है, वहाँ पे पी रहे हैं और जो Tiger है वो झाड़ियों के पीछे छुपा पड़ा है और वहाँ पे जो जैसे मैंने आपको बताया नदी है, नदी में पानी पीने हर कोई जानवर आएगा, तो वहाँ पे अगर मोटा ताज़ा कोई डियर आएगा, ठीक है, कोई ऐसा कोई शिकार आएगा जिसका जो Tiger शिकार करना चाहता है, इसको तो वहाँ पे होना चाहिए था, ठीक है, बट ये कहाँ पे है, Tiger कहाँ पे है, इन द केज। नेक्स्ट है he should snarling around houses, मतलब जो ये Tiger है, सबसे पहले फर्स्ट जो पैरा, पैराग्राफ में हमने ये पढ़ा, ठीक है, जो चार लाइंस में हमने क्या पढ़ा कि वो केज के अंदर है, कहाँ पे है, जू के अंदर है, ठीक है। अब जो हम नेक्स्ट पढ़ रहे हैं वो हमें पॉइंट बता रहा है कि जो Tiger है इसकी असली जगह जंगल में होनी चाहिए थी, ठीक है। अब जो ये हम लाइन पढ़ी है हमने, इसका क्या मतलब है, he should be snarling around houses, मतलब इसको रोर करना चाहिए था, गुर्राना होना चाहिए था। जो ये Tiger आवाज़ करता है ना, इसको आसपास के घर, घरों में, जंगल में क्या करना चाहिए था, रोर करना चाहिए था। नेक्स्ट है at the jungles edge, jungles के एज मतलब जंगल के किसी किनारे में या जंगल में से, अ, घूमना होना चाहिए था Tiger को और रोर करना होना चाहिए था। नेक्स्ट है baring his white fangs his claws. Fangs का यहाँ पे मतलब है टीथ एंड क्लोज का मतलब है पंजे, ठीक है, जो उसके पैर के पंजे होते हैं, मतलब अपने वो क्या करना चाहिए था, जंगल में वो जाना होना चाहिए था, ठीक है, अपने वाइट जो टीथ्स हैं उसके पास अपने पंजों के जैसे दबा दबा के हो धीरे धीरे चलना होना चाहिए था, कहाँ पे, जंगल में होना चाहिए था Tiger. नेक्स्ट है टेरराइजिंग द विलेज, मतलब लोगों को डराना होना चाहिए, क्योंकि अब जो Tiger है वो एकदम पावरफुल, ठीक है, पावरफुल एनिमल है, वो जहाँ पे जाता है कोई भी छोटा मोटा जानवर हो गया या कोई इंसान, उसे मान लो इंसान आपके सामने Tiger आ जाए, ऑब्वियसली आप डरोगे, है ना, तो इसको क्या करना चाहिए था, विलेज के जो लोग हैं उन्हें डराना होना चाहिए था, ठीक है, लोगों को डराना, डराना चाहिए था, बट ये तो कहाँ पे है, केज में बंद है। नेक्स्ट है हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स। अब जो हमने अभी तक पढ़ा, ठीक है, उसके वाइट जो बड़े बड़े टीथ्स हैं, ठीक है, पंजे हैं उसके, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी, बट ये जो Tiger की पावर है ये किसके अंदर है, सलाखों के पीछे है, ठीक है, जो क्योंकि उसको केज में बंद किया हुआ है, मतलब बिहाइंड द बार्स है। नेक्स्ट है stalking the length of his cage, मतलब अपने क्या कर रहा है वो अपने केज में बैठा हुआ है Tiger और इधर उधर देख रहा है, क्योंकि उसको पता है मेरे सामने कोई इंसान भी आ रहा है, मैं तो उसको पकड़ तो सकता ही नहीं हूँ, ठीक है, मेरी जो पावर है वो बिहाइंड द बार्स है, मतलब केज के अंदर हूँ मैं तो मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। अगर वो जंगल में होता, जैसे हमने अभी ऊपर पढ़ा था, जंगल में होता, लोगों को डराता वो, ठीक है, जो अपने शिकार को पकड़ता, ठीक है, झाड़ियों में छुप जाता, बट अब तो वो केज में है, तो इसके कारण जो उसकी सारी पावर है वो कह सकते हो मतलब ना के बराबर हो गई है, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें सलाखों के पीछे है। नेक्स्ट है इग्नोरिंग विजिटर। अब जो Tiger है उसको पता है मैं कुछ कर तो सकता ही नहीं हूँ, ठीक है, केज के अंदर हूँ, ठीक है, एंड सलाखों के एकदम पीछे हूँ, कुछ कर तो मैं सकता नहीं हूँ, तो वो क्या कर रहा है, सारे जो विजिटर्स हैं जो भी उसे देख के जा रहे हैं उसे वो क्या कर रहा है, इग्नोर कर रहा है। नेक्स्ट है he hears the last voice at night. अब जो Tiger है वो लास्ट आवाज़ रात को सुनता है, किसकी सुनता है, द पेट्रोलिंग कार। जो पेट्रोलिंग कार्स मतलब कार्स में जो, अ, लोग हैं वो राउंड लगाते ताकि कोई जानवर भाग तो नहीं गया या सारे सेफ़ हैं, ठीक है। तो पेट्रोलिंग कार्स की रात को आवाज़ सुनता है। And stars with his brilliant eyes, और अपनी आइज़ के साथ वो देखता है सारा कुछ, पेट्रोल पेट्रोलिंग जो कार्स है, मतलब जो निगरानी करने वाली कार्स है, ठीक है, जो देख रहे हैं कि जो सारे एनिमल्स हैं वो ठीक हैं, ठीक है, कोई भागा तो नहीं है, तो उनको वो देख रहा है। एंड द ब्रिलियंट स्टार्स, ठीक है, एंड अपने जो स्टार्स हैं रात को वो क्या करता है, उसको लास्ट वॉइस किसकी सुनती है, पेट्रोलिंग कार्स की, उसके बाद वो स्टार्स की तरफ देखता है, तारों की तरफ देखता है, ठीक है। तो बेसिकली इस पोएम के अंदर, ठीक है, A Tiger in a zoo के अंदर हमें दो चीज़ें में कंपेयर किया हुआ है। पहले तो हमें Tiger की जो सिचुएशन है वो बताई गई है ज़ू के अंदर, जिसमें वो केज के अंदर है, ठीक है, लोगों को देख रहा है, इग्नोर कर रहा है। और दूसरा हमें बताया गया कि जो Tiger है उसको जंगल में होना चाहिए था, ठीक है, लोगों को डराना होना चाहिए था, ठीक है, एंड अपने जो शिकार है उसको करना चाहिए था, ठीक है, वहाँ पे झाड़ियों के पीछे उसे छुपा होना चाहिए था जिससे वो अपने शिकार को अच्छी तरीके से पकड़ सके, ठीक है। तो बेसिकली हमने ये देखी। अब हम देखते हैं राइमिंग स्कीम। तो guys A Tiger in the zoo जो आपकी पोएम है इसकी राइमिंग स्कीम आपकी क्या है, ए बी सी बी, ठीक है, ये याद रखना सारी एक ही रिपीट हो रही है। सबसे पहले देखो स्ट्राइप्स हैं यहाँ पे, ठीक है, उसके बाद केज में बी आ जाएगा आपका, क्वाइट एंड में सी आ जाएगा, रेज है बी आ जाएगा, ठीक है। तो आपकी राइमिंग स्कीम क्या हो गई, ए बी सी बी, ठीक है, याद रखना है आपको। तो गाइज़ ये थी आपकी poem A Tiger in the zoo and English की फुल Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में, किसी और चैप्टर पे वीडियो चाहते हो तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।